हेलो गाइस, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल इजी वे पर। और अब हम आपको आज सिखाएंगे मल्टीप्लिकेशन करना, मल्टीप्लिकेशन ऑफ टू डिजिट्स। आप कितनी जल्दी से मल्टीप्लिकेशन कर देंगे गाइस, आप लगातार बने रहिए हमारे साथ में। देखिए गाइस, अगर हमें दो डिजिट की मल्टीप्लिकेशन करनी है तो इसका शॉर्ट तरीका बहुत जल्दी से आप कर देंगे, आप कंप्यूटर की तरह गुना करना सीख जाएंगे। अभी देखिए तो हम क्या करते हैं इसमें गाइस, तेरह और ये इसको हम जोड़ते हैं, तेरह में चार जोड़ेंगे, तेरह और चार कितना हुआ सत्रह, और चार की और तीन की multiply कर देंगे, लेकिन हमें एक डिजिट में रखनी है वो multiply. चार तिया बारह, तो दो यहाँ रख देंगे और एक इसमें जोड़ देंगे, तो ये हो गया कितना एक सौ बयासी। देखिए कितनी जल्दी से आपने इसकी multiply कर दी है। आप एक बार इसकी ट्रिक सीखिए और फिर आप कितनी जल्दी से इसे करने लग जाएंगे गाइज। तो आप देखिए हम और भी क्वेश्चन आपको करा रहे हैं। ये है ट्वेल्व और थर्टीन की multiply. अभी हमने क्या बताया था, इसको ऐड करेंगे बारह और तीन पंद्रह, ठीक है गाइस, बारह और तीन पंद्रह और तीन दूनी छः, ये लो, इसमें तो आपको कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी है, कोई कैरी नहीं जोड़ना पड़ा है गाइस। लगातार आप बने रहिए। देखिए और हम कराते हैं अभी फोर्टीन और सेवनटीन की multiply करा रहे हैं। तो हमने क्या बताया तरीका, चौदह सात इक्कीस या सत्रह चार इक्कीस, इसमें इसे जोड़िए, इसे में इसे जोड़िए, ये हो जाएगा। और सात चौक अट्ठाईस, लेकिन इसमें दो कैरी है तो ये कितना हो गया दो सौ अड़तीस। ये लीजिए गाइस, आपको इतनी जल्दी से हमने गुना करने सिखा रहे हैं। और देखिए हम एक और क्वेश्चन दे रहे हैं आपको, सोलह और अट्ठारह की गुणा किस प्रकार से आप इसको करेंगे। तो अभी जो मैंने बताया था तरीका, अट्ठारह और छः चौबीस या सोलह आठ चौबीस एक ही है, तो और आठ छंग अड़तालीस, चार कैरी इसमें जुड़ जाएगा, तो कितना जाएगा गाइस ये दो सौ अट्ठासी। तो गाइस लगातार आप बने रहिए, मैं आपको और भी ऐसा क्वेश्चन करा रहा हूँ। आप सोच रहे हैं कि अभी दस वाले कराए हैं, ये एक से लेके उन्नीस तक का तरीका है। अब अगर हम पहुंच जाते हैं बीस से ऊपर, तो मान लिया हमें ये इक्कीस और छब्बीस की multiply करनी है, तो गाइस कैसे करेंगे आप बताइए। तो इसका तरीका ये है कि आप छब्बीस और एक सत्ताईस, उसमें दोगुना करना है, क्योंकि यहाँ पर एक था तो हमें ज़रूरत नहीं पड़ रही थी, लेकिन यहाँ पर हमें दो गुना करना पड़ेगा। तो छब्बीस और एक सत्ताईस और सत्ताईस दूनी चौवन और छः एकम छः, ये आ गया लो गाइस पाँच सौ छियालीस आपकी गुना आ चुकी है। आप देखिए अब हमें गुना करनी है अगर बाईस और छब्बीस की गुना किस प्रकार से करेंगे, बाईस और छब्बीस की गुना तो कीजिए गाइस, बाईस और छब्बीस की गुना किस प्रकार से करेंगे आप, छब्बीस और दो अट्ठाईस दूनी छप्पन, ठीक है, और छः दूनी बारह में एक हमारा कैरी जुड़ जाएगा, तो इस प्रकार से हो जाएगा पाँच सौ बहत्तर। ठीक है गाइस, ये पाँच सौ बहत्तर हो गया है। अब देखिए गाइस, आप ये कहेंगे कि अभी टू वाला करवाया, थ्री वाला भी करवा देते हैं आपको। अगर मान लिया हमें थर्टी थ्री और थर्टी फाइव की multiply करनी है, तो हमने क्या तरीका बताया, पैंतीस और तीन अड़तीस या तैंतीस और पाँच अड़तीस, और अड़तीस की तीन में गुना करनी है आपको, तो कितनी हो जाएगी अड़तीस तिया एक सौ चौदह, ठीक है गाइस, अड़तीस की तीन में गुना कर देंगे एक सौ चौदह और पाँच तिया पंद्रह, तो उसमें एक हम कैरी जोड़ेंगे और इस प्रकार से ये कितनी गुना आ जाएगी, ग्यारह सौ पचपन। अभी आप कैलकुलेटर उठा के देखिए गाइस, अगर ये नहीं आ रहा हो तो हमें बताना आप। देखिए गाइस, हम इसको भी अब करके दिखा रहे हैं। मान लिया हमें फोर्टी थ्री और फोर्टी फाइव की अगर multiply करनी पड़ जाए या फोर्टी टू हो, यहाँ पे कुछ भी हो, आप कुछ भी ले सकते हैं। तो हम इसकी multiply किस प्रकार से करते हैं गाइस, तो देखिए पैंतालीस और तीन अड़तालीस या तैंतालीस और पाँच अड़तालीस, और अड़तालीस की चार में गुना करेंगे तो कितना जाएगा एक सौ बानवे और पाँच तिया पंद्रह। ये लो, कितनी आसानी से आपने कैलकुलेटर को भी फेल कर दिया है, इतनी जल्दी तो कैलकुलेटर भी नहीं कर सकता। तो गाइज़ आप लगातार बने रहिए। अभी कुछ और, एक तो एक टाइप थी, ये टाइप वन थी आपकी, अब हम दूसरी टाइप पे जा रहे हैं। आपको आज कैलकुलेटर से तेज़ बना के मानेंगे। अब देखिए गाइज़, अगर कुछ इस तरह की multiply आती हैं तो हम उसको भी आपको बता रहे हैं। मान लिया ये आ गया है आपके सामने टू थ्री सिक्स और multiply फाइव। अगर इस तरह की कोई multiply आती है तो कितनी आसान है। देखिए आप इसका हाफ कर देना है, इसको दो से भाग कर दो बस, दो एकम दो, दो एकम दो, ठीक है गाइस, एक सौ अट्ठारह आ गया और एक जीरो लगा देंगे। अगर एक पाँच से multiply कर रहे हैं तो हम एक जीरो लगा देंगे। इतनी जल्दी कर सकता है कोई? अभी देखिए और भी बता रहे हैं। मान लिया आपको थर्टी एट से multiply करनी है तो किस प्रकार से करेंगे आप बताइए। इसका आधा कर देंगे, ये लो, और एक जीरो लगा देंगे, लो, गुना करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी आपको, पेन उठाने की तो आवश्यकता ही नहीं है। और देखिए ये तो चलो छोटी सी आपको लगेगा कि अगर मान लिया आपको इससे multiply करनी पड़ जाए गाइस, इसमें multiply करनी आप कितनी देर लगेगी, लेकिन आप इसको अभी इसका हाफ कीजिए, दो छिका बारह एक, दो अट्ठे सोलह, दो चौक आठ और एक ज़ीरो रख देनी है आपको। सॉरी इसमें जो है तो ये लो गाइस, एक ज़ीरो रखते ही ये हो गया, बस आपका क्वेश्चन सोल्व हो गया। तो इस प्रकार से आप जो है केवल हाफ करके भी इसको multiply कर सकते हैं। अब हम आपको कुछ और तरीका बताने जा रहे हैं। ये टाइप टू है, टाइप अब टाइप थ्री हम बता रहे हैं आपको। आप लगातार बने रहिए, अगर आपने एक भी स्टेप को मिस किया तो आप बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ को छोड़ देंगे। इतनी जल्दी हम गुना करने के तरीके आपको सिखा रहे हैं, तो गाइज़ लगातार बने रहिए आप। तो देखिए गाइज़, अगर हमें ट्वेंटी फाइव से multiply करनी है आपको कितना टाइम लग जाएगा, लेकिन हम ये बता रहे हैं आप इसको फोर से डिवाइड कर दीजिए बस। तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ठीक है, डिवाइड हो गया और दो जीरो लगा देंगे। ठीक है गाइस, ये लो कितनी आसानी से multiply आपने कर दिया है। आप लगातार देखते रहिए, ऐसी ऐसी ट्रिक हम आपको आज सिखा देंगे। ये देखिए, अगर हमें मान लिया इसी से multiply करनी है ट्वेंटी फाइव में कितना टाइम आपको लग जाएगा, लेकिन आप इसको फोर से डिवाइड तो कीजिए। फोर थ्री जा ट्वेल्व, वन, फोर फोर जा सिक्सटीन, और ये और दो ज़ीरो लगा दो। अगर हमने पाँच से करी थी multiply, देखो ऊपर तो एक ज़ीरो लगाई थी, पच्चीस से कर रहे हैं दो ज़ीरो लगा देंगे। कितनी आसानी से आपने डिवाइड कर दिया है। अच्छा, अगर कोई ऐसा नंबर आ जाए जो डिवाइड ना हो रहा हो, तो देखिए जैसे ये नंबर है टू एट नाइन और इसको हमें पच्चीस से multiply करना है, तो ये तो डिवाइड नहीं हो रहा है, तो कोई बात नहीं है, डिवाइड नहीं हो रहा है, आप करिए तो सही, फोर से डिवाइड कीजिए। तो फोर से वन जा ट्वेंटी एट, फोर टू जा बताइए एट वन, फोर टू जा एट टू फोर फाइव जा, और इसमें दो हम हंड्रेड से multiply करते हैं तो ये पॉइंट यहाँ से हटेगा, दो ज़ीरो जो लगती हैं तो ये हट जाएगा, बस ये आ गया इसका आंसर। आप देखिए कितनी बड़ी बड़ी गुणाओं को आपने कितनी आसानी से और कितनी जल्दी से कर दिया है। आप कैलकुलेटर से भी तेज़ दिमाग से काम कर रहे हैं गाइस। स्टूडेंट्स लगातार बने रहिए, हम आपको और भी ऐसे क्वेश्चन करा रहे हैं। अब देखिए गाइस हम आपको करा रहे हैं ये टाइप थ्री। तो आप देखिए टाइप थ्री किस प्रकार की टाइप है। इसमें अगर मान लिया कुछ कोई इस तरह का नंबर है कि हमें 125 से अगर multiply करना पड़ जाए तो बताओ आपको कितना टाइम लगेगा, लेकिन हम बताते हैं आपको एक सेकंड लगेगी। तो अगर 5 से डिवाइड किया था हमने, तो 5 से multiply किया था तो एक ज़ीरो रख दी थी, 2 से डिवाइड किया था, 25 से कर रहे हैं तो 4 से डिवाइड किया था, और अब 125 से multiply कर रहे हैं तो इसमें हम 4 से डिवाइड कर देंगे। तो करिए इसे 4 से डिवाइड, कितना जाएगा, चार चौक सोलह दो, और कितना जाएगा बताइए गाइज, चार पंजे बीस। ठीक है गाइज, ये इस प्रकार से आपका जाता है और ये पॉइंट फाइव। और इसमें अब आपको क्या करना है, क्योंकि यहाँ वन ट्वेंटी फाइव है तो थ्री ज़ीरो रखेंगे तो यहाँ से पॉइंट हटेगा और दो ज़ीरो आ जाएंगी, यानी कि वन थाउजेंड से हम multiply करते हैं। तो गाइज देखिए कितनी जल्दी से आपने इसको कर दिया। और भी बताते हैं, मगर नंबर कुछ इसी प्रकार का है, मान लिया आपका टू एट्टी नाइन भी है, हमने वहाँ भी करके दिखाया था, और ये वन ट्वेंटी फाइव से आपको इसको multiply करना है, कितना टाइम लगेगा आपको करके देखो आप, आप हम इसको दो सेकंड में करके दिखाते हैं। तो करिए गाइस, क्या बताया हमने, एट से, सॉरी हम इसे एट से डिवाइड कर रहे थे, अभी हमने जो पहला क्वेश्चन है वो भी इसके लिए सॉरी वो गलत कर दिया है थोड़ा सा। तो गाइज़ पहले वाले को भी हम देखिए एट से जब डिवाइड करेंगे, हम एट से बता रहे थे, तो एट से जब डिवाइड करेंगे तो एट टू जा सिक्सटीन, टू और एट टू जा सिक्सटीन, टू आ गया, दो बचेंगे तो आठ पॉइंट लगा देंगे, आठ दूनी सोलह और आठ पैंतालीस, और इसमें किसने कितने से multiply हम बताई थी, वन थाउजेंड से multiply, तो ये कितना जाएगा टू, ये पॉइंट यहाँ चले जाएंगे। और ये देखो कितनी जल्दी से आपने कर दिया है। अब इसको भी ऐसे करना है हमें, एट से डिवाइड करो तो कितना जाएगा एट से डिवाइड करने पर, ये बताइए, thirty six point two five और वन थाउजेंड से multiply कर रहे हैं तो यहाँ से पॉइंट हटेगा, एक जीरो लग जाएगी, ये आ गया इसका answer thirty six two five zero. देखो कितनी जल्दी से आपने इनको multiply कर दिया है गाइज। तो आप लगातार बने रहिए और अगर आपको ये तरीका हमारा पसंद आया हो, चलो एक और भी आसान इसके ये देखिए, अगर 400 की multiply हम 125 से करा रहे हैं तो आप कितना टाइम लगाएंगे, हम देखो इसे एक सेकंड में सोल्व करके दिखाते हैं। इसे आठ से डिवाइड करेंगे तो कितना जाएगा पचास और तीन जीरो लगा देंगे, ये लो ये गाइज। तो आप लगातार बने रहिए और अगर हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और दूसरे बच्चों को भी मोटिवेट कीजिए। धन्यवाद।